हलो गाइज हमारे चैनल पर आपका स्वागत है आज हम आपको बताएंगी केम साप्ट में कौन-कौन से पार्ट पड़ते हैं तो नमबर एग इसे पहले निकाल लीजिए और निकालने के बाद यह पुरानी पुराना आइटम निकाल के नए आइटम कैसे डालते हैं कि आप देखते रहे हैं पहली पिन निकली वह गाउनर वेट और पिन निकाल चुकिए दूसरी पिन निकाली जा रही है कि दूसरी भी पिन निकल गई है अब यह केम तकली भी बोलते हैं इसे यह एक च्छरा पांचे में पांचे में का है अब नया सामन काउन काउन से आइटम है च्छरा आगे डालने के बाद आप केम तकली को फिट कर दीजिए उसके बाद थोड़ा थोड़ा पिन को हलका हलका पतला का लिजिए क्योंकि गेर में फिटिंग करने में दिक्कत ना आए अब आप गाउनर वेट को गेर में नई पिन को डाल के फिट कर दीजिए यह नमबर एक यह आपकी फिट हो गई दूसरी अगर वीडियो पसंद आए गाई तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना अच्छा लगे तब भी नहीं अच्छा लगे तब भी क्योंकि अगला वीडियो इससे अच्छा आने वाला है यह हमारी पीन और गवर्णर वेट कंप्लीट हो गए बनके अब इमें स्प्रिंग नया स्प्रिंग कैसे डालते हैं कितनी स्पीड रखनी है स्पीड में चलाना है स्पीड में चलाना यही से सिट अप कंप्लीट किया जाता है यह दो को आप गवने सिस्टम कंट्रोल कर रहा है इसमें डाल देते हैं कि नमबर दू कि दूसरी सिविंग भी पड़ गई यह अब अपना का गवने सिस्टम अपना काम करने लगा है आपकी पंप सेट गाउनर सिस्टम कंट्रोलर फिट हो चुका है अब बांधने के लिए तयार है यही से आपकी स्पीड सिलो हाई डीजल सेविंग सारी कंडिशन यहीं से फिट की जाते हैं अगर किसी भी समस्या के लिए अगर आपको दिक्कत आ रही है अगर यही है